नमस्ते प्यारे बच्चों, एडवोकेट बापू साहेब बोंडे हाई स्कूल के डिजिटल कक्षा में आपका स्वागत है। कक्षा दूसरी के हिंदी विषय में आज हम कविता सीखने वाले हैं। हमारी कविता का नाम है गिलहरी। पहले हम कविता पढ़ेंगे। देखो ये है एक गिलहरी, भूरी आंखें रंग सुनहरी, कुतर कुतर कर मेवा खाती, कूट कूट करती दौड़ लगाती, पकड़ किसी के नहीं ये आती, झट से पेड़ों पर चढ़ जाती, मूंगफली लेने को तुमसे कितनी जल्दी नीचे आती, पूंछ हिलाती खेल दिखाती, आहट पाती झट छुप जाती। अब हम कविता विस्तार से सीखेंगे। देखो ये है एक गिलहरी, भूरी आंखें रंग सुनहरी। बच्चों, हमारी कविता में गिलहरी आई है और उस गिलहरी की आंखें भूरी कलर की है, भूरी रंग की है। रंग भी उसका सुनहरा है, भूरा रंग यानी ब्राउन कलर। आगे है, कुतर कुतर कर मेवा खाती, कूट कूट करती दौड़ लगाती। मतलब गिलहरी के दांत बड़े तेज होते हैं और तेज दांतों से वह कुतर कुतर कर जो भी अनाज होता है या जो भी फल होता है वह कुतर कुतर कर खाती है। कूट कूट करती दौड़ लगाती और वो बहुत तेज दौड़ती है, वो किसी के पकड़ में नहीं आती है। आगे है, पकड़ किसी के ये नहीं आती, झट से पेड़ों पर चढ़ जाती। और गिलहरी इतनी तेज दौड़ती है कि किसी के पकड़ में नहीं आती है, किसी को उसे पकड़ना नहीं आता है और वो झट से पेड़ों पर चढ़ जाती है। मतलब बहुत तेज वो पेड़ पर चढ़ती है। आगे है, मूंगफली लेने को तुमसे कितनी जल्दी नीचे आती। और मूंगफली लेने के लिए वो कितनी जल्दी नीचे आती है।
नीचे आती है। मतलब सबसे ज़्यादा और तेज गिलहरी दौड़ती है। अपना खुद का बचाव करना भी वो जानती है। आगे, पूंछ हिलाती, खेल दिखाती, आहट पाती, छट चुप जाती। और गिलहरी की पूंछ बड़ी होती है और आकार भी उसका बड़ा होता है। गिलहरी की पूंछ आकार में बड़ी होती है, इसलिए जब वह पूंछ हिलाती है तब हम उसे उसकी पूंछ को देखते रहते हैं और वो हमें खेल दिखाती है, ऐसा हमें लगता है। आहट पाती छट चुप जाती। अगर कुछ भी आहट सुनाई दे या किसी के आवाज़ सुनाई दे, गिलहरी जल्दी से छुप जाती है और वो किसी के पकड़ में नहीं आती है। बच्चों, आज हमने गिलहरी कविता से गिलहरी कौन से रंग की होती है और वो कितनी तेज़ दौड़ती है, वो कैसे हमारा मनोरंजन करती है और खुद का बचाव भी वह कैसे करती है, यह हमने गिलहरी कविता से सीखा। गृह कार्य में मतलब होमवर्क में गिलहरी यह कविता अपनी हिंदी कॉपी में एक बार लिखनी है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।